Hello and welcome friends, Tally Prime सीखने के सिरेज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है Tally Prime की Tally Prime के अंदर एक सवाल अक्सर जो दिमाग में बना रहता है कि सर आखिरकार mutual fund की entry अगर हमें Tally Prime के अंदर करनी हो तो कैसे किया जाए तो mutual fund की entry भी आप Tally Prime के अंदर कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं इसको दिखाने के लिए मैं Tally Prime को open करता हूँ और इसी के उपर हम देखेंगे कि mutual fund की अखिरकार entry Tally Prime के अंदर कैसे होगी ठीक है तो चलते हैं यहाँ पर एक company हमारे पास पहले से है लेकिन आम तर पर जो काम हम करते हैं company बनाने का वो company हम बना करके तब इसमें entry पास करेंगे तो यहाँ पर create company पर जाकर के click कर देना है आपको एक form पूलेगा इस पर आप company बना लेजेगा mutual fund के नाम से मैं company बना लेता हूँ तो यह हमारी company है mutual fund के नाम से इसका local address जो है यहाँ पर डाल देते हैं जो भी यहाँ पर address हो company का वो company का address डाल दिया यहाँ पर आएगा यू उतरपदेश यूपरेस करेंगे उतरपदेश यूवाले सारे राज्यों के नेम हालाइट हो जाते हैं तो उतरपदेश हमें चूज कर लेना है यहाँ पर आपको देना होगा पिन कोड तो 274 001 यह हमारे local area का पिन कोड है यह हम देते हैं आगे बढ़ते हैं और enter करते हुए इसको accepted करा ल लेकिन अभी हमने cash receive नहीं कराया है company में तो cash को receive करा लेते हैं capital के रूप में आप चाहे तो bank से या फिर ऐसे भी receive करा सकते हैं तो जो भी तरीका आपको समझ में आता हो वो कर लिजेगा यहाँ पर आईएगा capital account का एक laser बन जाएगा तो यह हो गया capital account एंटर कर लिजेगा य यहां पर डाल दीजेए यह फिलहाल में cash कर रहा हूं लेकिन यहां पर आप देखरते हैं यह payment voucher है तो payment voucher में entry होगी तो यह गलती आप मत करिएगा तो यहां पर यह receipt voucher में entry कर लिजेगा और enter करके इसको accepted करा लिजेगा तो यह काप हो गया है अब हम एक bank account का एक laser बनाना तो laser किसका बनाना है State bank of India state bank of India अइंडिया एंटर करेंगे एंटर करेंगे यह करेंगे अंडर bank account करेंगे और यहां पर जो भी bank account number हो वह आप जरूर दे दिजेगा तो यहां पर यह दिए और यह पर आये दिए और यहां पर आये वह आ जागते हुए आगे बढ़ जायेगा और यहां पढ़ाएगा आपका जो नंबर है और जो local area में जो branch है उस जिगह का नाम आ जाएगा और enter, enter करके इसको accept करा लिएगा जब accept करा लेंगे तो इसके अंदर पैसा भी हमें डालना है तो वो पैसा कैसे डालने देखिए वी इंट्रा में चलना होगा अगर हम चाहते हैं उस bank account में पैसा receive कराना तो Contra में चलने हैं Contra F4 press करके जा सकते हैं आप Contra में और यहां पर आपको एक चीज़ है रहा है कि इसे single entry mode में ले लेना है तो यह हो जाएगा तो यह ऐसे आएगा अब आपको यहां पर उस खाते का नाम देना है जिसमें की पैसा in होगा यानि जाएगा तो यहां पर SPI के अंदर हमें पैसा डालना है और cash में डालना है तो यहां cash कर दिया कितना पैसा डालना है जैसे इस बार हम 70,000 रुपे डाल देते हैं तो यहां पर यह डाल दिया enter करेंगे enter करेंगे और enter करते हुए यहां पर note के detail आई की 2000 का note बंद हो गया पैसे एक हजार का आया नहीं है तो है वहीं डालेंगे तो यहांपर क्या करते हैं 40 note 40 क्या यहांपर कर देते हैं तो सौ करेंगे तो यह 50,000 हो जाएगा been 120 कर देते हैं तो Choelle हो जाएगा और 140 कर देते हैं तो यह यहां पर 140 नोट कर देते हैं तो यह 70,000 हो जाएगा यह हो गया एंटर करेंगे एंटर करेंगे बैंक वेंग का नाम आपको भर लिजेगा तो यह हो गया तो अभी तो पैसा चला गया आपका किसमे आपके बैंक अकाउंट में चला गया अब यहां पर यहां पर आपको अकाउंट नजर आ रहा होगा ठीक है तो यहां पर कौन से अकाउंट देना है तो वही SBI वाला अकाउंट आपको यहां पर दे देना है इसी में से पैसा कटेगा ठीक है इसी में से क्या होगा पैसा कटेगा और यहां पर अल्ट सी करके एक लेजर म्यूचु तो वो देख लिए यहां पर मैं दे देता हूं यहां पर मैं दे देता हूँ और पर निपवाउन कर देते हैं यहां पर एन आई डबल पी ओ एन निपowment इंडिया पावर लिमिटेड इंडिया पावर पी ओ डबैडलू एार लिमिटेड ठेखिंड ऐऑ और यहां पर इनवेस्ट करेंगे और यहां पर जैसे ही आ आते हैं तो अब यहां पर गृप क्या देंगे यहाँ पर सवाल यह बनता है कि mutual fund का group क्या होगा तो बहुत सारे लोग इस पर confused रहते हैं तो don't be confused about it की mutual fund का आखिर का group क्या होगा आप इसकी entry journal voucher में भी कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर मैं payment voucher में ही entry यह करके आपको दिखा रहा हूँ अब यहाँ पर जब group की बात आएगी नो तो यहाँ पर हम investment select करेंगे क्या select करेंगे investment तो एक यह भी आपके दिमाग में सवाल रहता होगा कि यह आखिरकार investment का क्या art है आखिरकार इसको कहा यूज करेंगे तो यह investment हो गया ठीक है और यह GST के साथ करना या तो अभी not applicable कर देत ul L igual यह करेंगे और यह howard कंवा पुर्ण कटिने को कितने का तो हम यहाँ पर सब्सक्राइब करेंगे 1000 का ठीक है तो यह 3000 हमने कर दिया ênter कर रहेंगे और enter करके इसको accept करेंगे, तो ये accept होगा, आप date देख लिए एक अपनल की date है, enter करेंगे, फिर अगर आप दूसरे महीने SIP की entry ऐसे ही करनी है, तो यहाँ पर एक पांच, दो हजार चोविस कर दीजेगा, और इस date पर फिर वही SIP कटेगा, तो इसी state bank से पैसा कटेगा, आप इसी तरीके से आप mutual fund में पैसा कटने की entry पास कर सकते हैं, उमीद करता हूँ कि ये problem आपकी solve हो जाएगी, कुछ लोगों कि ये भी समस्या है, कि ये कैसे होगा, ये आखिर कर mutual fund वाली entry कैसे हम पास करेंगे, आप जैसे माल कि ये तीसरा जो आना है, तो यहाँ पर फिर वही वही निपॉन वाला fund, तो यह आ गया, और फिर 3000 कटेगा इसने से, ठीक है, तो यह 3000 कटेगा, dal करेंगे, dal करेंगे, dal करेंगे, जितना कटता जाएगा, उतना माइनस होता हूँ यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर इस छीज पो बिलकुल ध्याग से देख लिएगा, और य थी यहां पर यह amount बढ़ गया है देख सकते हैं और यह घटता जा रहा है 61,000 होगे आप फिर 3,000 अगर आप जाएंगे इसमें तो फिर यह और देखिए 12,000 होगे बढ़ गया न तो यह amount बढ़ता जाएगा और उथर उपर जो स्टेट बैंक है उसमें सा amount घटेगा ठीक है और इसका फिर हम आगे चल करके interest calculation कैसे करेंगे कैसे क्या करेंगे तो इसके लिए एक next video बनाऊँगा जिसमें पूरा detail बताऊँगा ठीक है ना उमीद करता हूँ बात समझ में आई होगी अगर वीडियो पसंद आया तो शेयर करे थैंक यू फर वाचिंग देस वीडियो